Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. बच्चों आज हम class 11 physics term 2 के चैप्टर waves में से एक और बहुत इंपॉर्टेंट topic discuss करने जा रहे हैं, which is standing waves और stationary waves in organ pipes. बहुत छोटा सा topic है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट topic है। 2 से 3 नंबर का क्वेश्चन आपके exam में इसके बेसिस पे आ सकता है। तो एनसीईआरटी में जो कुछ भी दिया है इसके ऊपर मैं वो सारा डिटेल में आपसे discuss करने जा रहा हूं। प्लस जो कुछ भी मैं पढ़ा रहा हूं उसको मैंने नोट्स की फॉर्म में एक PDF का लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, तो यहां से पढ़ के आप उन नोट्स को डाउनलोड करके अपनी प्रिपरेशन जो exam की है वो वहां से कर लेना। तो शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले हम ये समझ लें कि Organ Pipes क्या होती हैं। भाई Organ Pipes तो बहुत सिंपल सी बात है, कोई भी पाइप जो दोनों तरफ से या तो खुली हो या एक तरफ से बंद हो, एक तरफ से खुली हो, और आप अगर उसमें एयर ब्लो करो तो साउंड प्रोड्यूस होता है, जैसे कि बांसुरी हो गई या विसल हो गई या बहुत सारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो इस पे बेस्ड हैं। तो आप जानते हो कि जब भी Standing Waves बनती हैं Organ Pipes में क्या है, Standing Waves बनती हैं। तो अपने स्टैंडिंग वेव वाले डिस्कशन से आप जानते हो कि जब भी Standing Waves बनती हैं तो फ्रीक्वेंसी जो है स्टैंडिंग वेव की वो डिपेंड करती है लेंथ पे। इसी तरीके से ऑर्गन पाइप में जब स्टैंडिंग वेव बनेगी तो ऑर्गन पाइप में जो स्टैंडिंग वेव बन रही है उसकी फ्रीक्वेंसी ऑर्गन पाइप की लेंथ पे डिपेंड करेगी। तो डिफरेंट डिफरेंट लेंथ की ऑर्गन पाइप जो है वो डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी का साउंड प्रोड्यूस कर सकती हैं। और डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के साउंड का क्या मतलब होता है, जब साउंड की फ्रीक्वेंसी बदलती है तो क्या बदलती है, उसकी क्वालिटी बदलती है ना, उसकी पिच बदलती है, शार्पनेस बदलती है। तो अलग-अलग तरह का साउंड पैदा किया जा सकता है डिफरेंट डिफरेंट लेंथ की पाइप्स को यूज करके। तो इतना डिटेल में अपन को नहीं जाना है, हम सिर्फ एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलते हैं और जो derivation है, जो मैथमेटिक्स है उसकी बात करते हैं। तो दो तरह की Organ Pipes हम इसमें पढ़ने वाले हैं। पहली है open organ pipes. Open organ pipes वो हैं जो दोनों तरफ से ओपन है, ठीक है, open organ pipe जो दोनों तरफ से खुली हुई हैं, दोनों तरफ से ओपन है। अब यहां पर आपको यह पता होना चाहिए, जो हम ऑलरेडी discuss कर चुके हैं पुराने lectures में, derivation के लिए आपको पता होना चाहिए कि ओपन एंड पे हमेशा एंटी नोड बनता है और क्लोज्ड एंड पे हमेशा नोड बनता है, क्योंकि क्लोज्ड एंड तो रिजिड है, लेकिन ओपन एंड जो है उसमें तो पार्टिकल फ्रीली ऑसिलेट कर सकते हैं, इसलिए वहां पर एंटी नोड बनता है। सर हमें तो नोड और एंटी नोड ही नहीं पता क्या होते हैं। <laughs> ठीक, जब स्टैंडिंग वेव बनती है बच्चों, ये जो स्टैंडिंग वेव बनी है, ये मान लो स्टैंडिंग वेव भी नहीं पता तो बेटा ये लेक्चर मत देखो अभी, पहले पुराना सीख के आओ। जब भी स्टैंडिंग वेव बनती है तो जहां पे पार्टिकल मैक्सिमम ऑसिलेशन का जहां उनका एम्पलीट्यूड होता है, ये मैक्सिमम एम्पलीट्यूड की सॉरी ऑसिलेशन होती है, इसको बोलते हैं एंटी नोड। और जहां पर पार्टिकल्स परमानेंटली रेस्ट पे हैं, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये point, these are called nodes. तो जो खुला एंड होता है, ओपन एंड होता है, जिसके ओप-, जैसे और open organ pipe है तो इसके दोनों एंड्स ओपन है, तो जहां पर भी ओपन एंड होता है वहां पार्टिकल्स फ्रीली ऑसिलेट कर सकते हैं, वहां हमेशा क्या बनता है, एंटी नोड बनता है। और क्लोज्ड एंड पे हमेशा क्या बनता है, नोड बनता है। तो ये हमारी एक open organ pipe है, तो हम ये देखें कि सबसे पहला मोड क्या होगा वाइब्रेशन का। ठीक है, देखो ये ओपन पाइप है तो दोनों तरफ एंटी नोड बनना चाहिए, और दोनों तरफ एंटी नोड का क्या मतलब है, इतना हिस्सा, इतना हिस्सा है ना, एक एंटी नोड ये रहा, एक एंटी नोड ये रहा, यहां से लेकर यहां तक भी हो सकता है, लेकिन हम बात कर रहे हैं मिनिमम पॉसिबिलिटी क्या है जो पाइप दोनों तरफ से ओपन हो उसमें स्टैंडिंग वेव बनने की। तो मिनिमम पॉसिबिलिटी है ये, इससे छोटी स्टैंडिंग वेव इसमें नहीं बन सकती है ना, दोनों तरफ एंटी नोड यहां तक की नहीं बन सकती क्योंकि ये ओपन एंड है ना, यहां नोड तो बन नहीं सकता, तो यहां नोड बनेगा, दोनों तरफ एंटी नोड्स बनेंगे। ठीक है, ये है इसका फंडामेंटल मोड ऑफ वाइब्रेशन। जो पहली पॉसिबिलिटी होती है स्टैंडिंग वेव बनने की, that is called fundamental mode. तो ये फंडामेंटल मोड ऑफ वाइब्रेशन है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी उसे बोलते हैं फंडामेंटल नोट। ये सारी टर्म्स मैं आपको स्टैंडिंग वेव्स वाले में ऑलरेडी बता चुका हूं, बट फिर भी रिवाइज करा देता हूं। फंडामेंटल मोड वाले की जो फ्रीक्वेंसी है दैट इज फंडामेंटल नोट और फर्स्ट हार्मोनिक। मान लेते हैं हमारी जो organ pipe है उसकी लेंथ है एल, तो आप ये देखो कि पूरी लेंथ में कितनी वेव बनी, कितनी वेव बनी बच्चों, ये कितनी वेव है, दो, दो एंटीनोड्स के बीच में कितना डिस्टेंस होता है, लैम्डा बाय टू। आपको वैसे नहीं पता तो लॉजिक लगा लो, ये है, ये है one fourth of the wave, lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four. तो ये डिस्टेंस कितना रहा, ये डिस्टेंस कितना रहा, lambda by four plus lambda by four, ये डिस्टेंस है lambda by four plus lambda by four यानी लैम्डा बाय टू। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो लेंथ है that is equal to what, that is equal to lambda by two, है ना। और ये फर्स्ट मोड की जो वेवलेंथ है इसको लैम्डा वन से हम रिप्रेजेंट कर लेते हैं, तो लैम्डा वन हमारा क्या आया, टू एल। और आप जानते हो कि फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है वेलोसिटी बाय वेवलेंथ। तो पहले वाले मोड की जो फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन है वो क्या होगी, वेलोसिटी क्या होती है, साउंड की वेलोसिटी हवा में कितनी होती है, under root B by rho. ये सारे फॉर्मूले बेटा पहले से पता होने चाहिए, मैंने अपने पुराने लेक्चर्स में कराए हुए हैं तो इसलिए डायरेक्ट लिख रहा हूं। तो बताओ लैम्डा वन कितना आया, लैम्डा वन की जगह हमने लिख दिया टू एल। तो ये आपको सारी वैल्यूज पता है, ये आपको सारी वैल्यूज पता है, है ना। B is the bulk modulus of this medium, rho is the density of this medium, L is the length of tube. तो आप अपनी डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी का साउंड प्रोड्यूस कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, एल को चेंज करके। तो बस यही तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का काम है कि मेरे को इतनी फ्रीक्वेंसी का नोट चाहिए तो मुझे पता है कि इतनी लेंथ होनी चाहिए organ pipe की। समझ में आई बात? अच्छा, this is, this is called the fundamental note and this is called fundamental mode of vibration. ये जो पैटर्न है that is fundamental mode of vibration, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फंडामेंटल नोट है।
और फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद क्या पॉसिबिलिटी है? इसके बाद पॉसिबिलिटी है भैया एक दोनों एंड पे एंटी नोड ही बनने हैं, तो इसके बाद क्या पॉसिबिलिटी है? यहां से लेकर अगला एंटी नोड कहां है? ये, तो ये, ये पूरा कितना है? पहले ये पैटर्न बना लें हम, पहले ये पैटर्न बना लें हम, ये, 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 ठीक है, ये स्टैंडिंग वेव बनेगी पूरी लेंथ के अंदर, पूरी लेंथ एल के अंदर ये स्टैंडिंग वेव बनेगी। तो बताओ कितनी वेव बनी? क्लियर है ना कितनी वेव बनी? नहीं clear? Lambda by four plus lambda by four plus lambda by four plus lambda by four, यानी पूरी की पूरी एक वेव बन गई। और यहां पे हम लोग लिख सकते हैं कि इस केस में एल जो है वो लैम्डा के इक्वल है, तो ये सेकंड मोड ऑफ वाइब्रेशन है, इसकी वेवलेंथ को मैं लैम्डा टू लिख रहा हूं, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी न्यू टू वो होगी v बाय लैम्डा टू, और मैंने वैल्यू डाली v की value under root B by rho, और लैम्डा टू की वैल्यू मैंने डाली, लैम्डा टू की वैल्यू मैंने डाली एल, थोड़ा सा ठीक से डालें, ठीक। और ये सेकंड मोड की फ्रीक्वेंसी, और ये फ्रीक्वेंसी जो है वो इसकी डबल है, देखो यहां नीचे टू है, यहां नहीं है, तो हम क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि nu two is two times nu one, ठीक। And this is called second harmonic. Second harmonic का मतलब ही नहीं होता अगला पैटर्न, सेकंड हार्मोनिक का मतलब होता है कि जो फंडामेंटल वाले का जो भी मल्टीपल है, ये फंडामेंटल वाले का ट्वाइस है, so this is second harmonic. And second harmonic is also called first overtone. Fundamental के बाद जो पहला होता है that is called first overtone. समझ में आई बात? अच्छा, अगली पॉसिबिलिटी क्या होगी? एक केस और ले लेते हैं, पैटर्न सा बन रहा है अब थोड़ा। अगली पॉसिबिलिटी क्या होगी? ये है ना, दोनों तरफ एंटाई नोड, ये कुछ एंटाई नोड बोलते हैं ना कुछ लोग, पता नहीं एंटी नोड होता है क्या एंटाई नोड होता है, नो आइडिया ब्रो। अच्छा, ये लेंथ है एल, ठीक, तो ये लेंथ कितनी है? लैम्डा बाय फोर, ये एक wave lambda, lambda by four plus lambda by four, यानी डेढ़ वेवलेंथ के इक्वल, यानी कि this is three by two lambda three ले लेते हैं इसको, तो इस मोड की फ्रीक्वेंसी न्यू थ्री हो गई, वेलोसिटी बाय वेवलेंथ, वेवलेंथ क्या है टू एल बाई थ्री, तो नीचे टू एल आएगा, थ्री ऊपर चला जाएगा, यानी clearly nu three is three times nu one. And similarly चलते चलते nu n, this is called third harmonic और सेकंड ओवरटोन, और चलते चलते एनथ हार्मोनिक आपको ये मिलेगा एन टाइम्स उसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। क्लियर है? बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। ओके, अब हम बात करेंगे, ये कौन सी थी? Open organ pipe. अब हम बात करेंगे closed organ pipe की। Closed organ pipe का मतलब है दोनों तरफ से बंद, नहीं तो हवा कहां से ब्लो करोगे फिर उसमें। Closed organ pipe का मतलब है एक तरफ से बंद। Closed organ pipe, closed organ pipe का मतलब है एक तरफ से बंद, ऐसे ये। अब अगर ये एक तरफ से बंद है तो एक तरफ नोड बनेगा, एक तरफ एंटी नोड बनेगा, है ना। क्लोज्ड वाले एंड पे नोड बना, ओपन वाले एंड पे एंटी नोड बना, क्लोज्ड वाले एंड पे नोड बना, ओपन वाले एंड पे एंटी नोड बना। तो this is the first normal mode of vibration. इससे कम पॉसिबिलिटी नहीं है Standing Waves बनने की organ pipes के अंदर। मान लेते हैं इसकी लेंथ है एल, तो हम ये बोल सकते हैं, हम क्या बोल सकते हैं बताओ, ये कितनी वेव है? ये कितनी वेव है बेटा, ये कितनी वेव है? ये बना है ना पूरा एक वेव, और ये, अबे यार ये है ना, ये कितना है? ये इतना है, ये इतना हिस्सा है इसका ये। तो ये किसके बराबर है? लैम्डा बाय फोर के बराबर है। लैम्डा वन बाय फोर इसको लिख लें, which gives what? Which gives lambda one is four L. तो फ्रीक्वेंसी इसकी फंडामेंटल मोड की frequency under root B by rho upon four L, ठीक है। This is the fundamental mode, इतनी फ्रीक्वेंसी। तो एल को चेंज करके closed organ pipe के अंदर भी हम डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी का साउंड पैदा कर सकते हैं, है ना। सो दिस इज टर्म्स वही हैं, this is first normal mode of vibration, इसको बोलते हैं फंडामेंटल नोट और fundamental frequency, this is first harmonic. अब यहां पे क्या है कि एक डिफरेंस आएगा। डिफरेंस क्या आएगा? अग-, अगर हम स्ट्रिंग्स वाले केस की बात करें, अभी open organ pipe की बात करें, तो हर अगले हार्मोनिक, अगला हार्मोनिक जो था वो मल्टीपल था फंडामेंटल वाले का, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। अगर मैं इसके अगली पॉसिबिलिटी की बात करूं, यानी सेकंड मोड ऑफ वाइब्रेशन की बात करूं, तो एक तरफ नोड बनना है, एक तरफ एंटी नोड बनना है। तो सेकंड पॉसिबिलिटी इज दिस, एक तरफ नोड और एक तरफ एंटी नोड की। तो ये कितनी वेवलेंथ है, ये लेंथ है इसकी, ये कितना लैम्डा है बताओ? ये अभी भी पूरी एक वेव कंप्लीट नहीं हुई है, एक पूरी वेव तो यहां जाके कंप्लीट होती ना। So this is still three by four of lambda. तो इसको लैम्डा टू ले लो, lambda two is what, four L by three, lambda two is four L by three. तो nu two is what, under root B by rho one upon this is फोर एल और ऊपर चला गया थ्री। तो बताओ ये किस, इसका कितना मल्टीपल है? ये इसका थर्ड मल्टीपल है ना, थ्री टाइम्स है ये। तो nu two is three times nu one, ना कि ट्वाइस ऑफ न्यू वन। तो आप इसको अब सेकंड हार्मोनिक नहीं बोलोगे, आप इसको थर्ड हार्मोनिक बोलोगे। जो फंडामेंटल का मल्टीपल है वो हार्मोनिक। तो ये थ्री टाइम्स न्यू वन आया है, दिस इज थर्ड हार्मोनिक है। ओवरटोन तो ये फर्स्ट ही है ना, फंडामेंटल के बाद वाला जो है उसको ओवरटोन बोलते हैं। तो this is first overtone but third harmonic, क्योंकि ये थ्री मल्टीपल आया है, है ना। और इसी तरीके से एक और मैं आपको आगे का बता देता हूं। इसके बाद नेक्स्ट पॉसिबिलिटी क्या बैठती है स्टैंडिंग वेव बनने की? नेक्स्ट पॉसिबिलिटी बैठती है ये, एक ये वेव बनी और एक ये एंटीनोड ये, ठीक। ये कितनी है? एक पूरी wavelength plus lambda by four, यानी एल कितना है? एल है फाइव बाय फोर लैम्डा थ्री, ठीक। तो न्यू थ्री कितना हो जाएगा? न्यू थ्री आपका हो जाएगा under root B by rho one upon lambda three four L five, यानी कि this is what, this is five times nu one, so this is fifth harmonic. इस पे क्वेश्चन ज्यादातर ऐसा आता है कि प्रूव करो कि क्लोज्ड ऑर्गन पाइप के अंदर केवल ऑड हार्मोनिक्स होते हैं, तो ये प्रूव हो रहा है। तो इसी तरीके से आप चलते चलते जब न्यू एन पे पहुंचेंगे तो आपको क्या मिलेगा, जनरल फॉर्मूला क्या मिलेगा, मतलब उसका जनरल फॉर्मूला आपका ये होगा two n minus one upon four L under root B by rho, minus one होगा कि प्लस वन होगा, पुट करके देख लेते हैं। अगर एन है टू तो two into two four minus one three, yes n two पे ये ऊपर थ्री आर, तो yes two n minus one upon four L into B by rho. समझ में आ गया? तो ये derivation है, बिल्कुल इसी में से पूछेंगे, जो भी पूछेंगे। Number of nodes, number of anti nodes पूछ सकते हैं। जैसे यहां पे एन है वन, तो एन वन मतलब फर्स्ट, फर्स्ट मोड की बात हो रही है ना, तो एक, एक नोड है और दो एंटी नोड है। यहां पे एन टू की टू के लिए second, second mode of vibration के लिए दो नोड है, तीन एंटी नोड है, यानी जो भी मोड ऑफ वाइब्रेशन है उतने नोड्स हैं, उससे एक ज्यादा एंटी नोड है। इसमें जो भी मोड ऑफ वाइब्रेशन है, फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन एक नोड एक anti node, second mode of vibration दो नोड दो एंटी नोड, तो नंबर ऑफ नोड्स और नंबर ऑफ एंटी नोड्स बराबर हैं और वो जो आपका मोड ऑफ वाइब्रेशन है उसके बराबर है। अरे तार रुक जा भाई, ठीक है, समझ में आई बात? तो इसको प्रिपेयर कर लेना, नोट्स मैं आपको दे रहा हूं। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।